आलोपी दीन का चरित्र चित्रण सबसे पहले उसमें आता है भ्रष्ट। वह अत्यंत भ्रष्ट है और हमेशा भ्रष्ट आचरण करता रहता है। बहुत अमीर है, लेकिन फिर भी नमक की चोरी करता है और यह बहुत ही निंदनीय कार्य है, इसकी निंदा की जानी चाहिए। वह धन लिप्सु है। धन लिप्सु किसे कहते हैं? धन का लालसी है वह, और उसे लक्ष्मी की ताकत पर काफ़ी भरोसा है और वह हमेशा यह मानता है कि धन के भरोसे पर कोई भी कार्य किया जा सकता है। लेकिन उसका ऐसा सोचना भी ठीक है, क्योंकि समाज में धन के सामने उसने लोगों को घुटने टेकते हुए देखा है। धन के प्रति उसकी आस्था इसीलिए और भी गहरी हो गई है क्योंकि समाज में भी लक्ष्मी का ही वैल्यू है, उसकी मुख्यता पाई गई है। लेखक कहता है कि पंडित अलोपीदीन का लक्ष्मी पर अखंड विश्वास था और वह कहा करता था कि स्वर्ग में भी लक्ष्मी का ही राज्य है। लक्ष्मी का ही राज्य है का तात्पर्य क्या है यहाँ पर? कि वहाँ पर भी धन की ही मुख्यता पाई जाती है। संसार का तो कहना ही क्या। अलोपीदीन भ्रष्ट है, लेकिन वह नगर का सबसे प्रभावशाली व्यक्ति है और धनी सेठ है। उसकी सारे इलाके में धाक है। सभी सरकारी अफसरों को उसने खरीद रखा है। कोर्ट के कर्मचारी हों या नमक विभाग के कर्मचारी, सब उसके सामने बिके हुए हैं। अदालत में जब वह पहुंचता है तो सभी लोग उसके आसपास मंडराने लग जाते हैं, क्योंकि चौकीदार तो उसके बिना मोल के गुलाम थे। अधिकारी सभी उसके वकील और अर्दली चपरासी आदि उसके सभी बिना मोल के गुलाम थे। आलोपीदीन किसी भी व्यापारी की तरह बातचीत में काफ़ी कुशल है, व्यवहार कुशल है और वाकपटु है। वाकपटु किसे कहा जाता है? जो बातचीत में तेज व्यक्ति होता है उसे वाकपटु कहा जाता है। और अड़ियल अफसर के सामने उसे चिकनी चुपड़ी बातें बनाना भी अत्यंत आता है। उन्हें किसी को भी प्रभावित करने का ढंग आता है और ज़रूरत पड़ने पर वह वंशीधर के सामने गिड़गिड़ाते भी हैं, दया की झोली भी फैलाते हैं और मीठी मीठी बातें करके पैसे का लालच दिखाते हैं। यानी साम दाम दंड भेद किसी भी तरीके से अपना काम बनाना वह जानता है। जब वंशीधर उन्हें सरकारी हुक्म के अंतर्गत चेतावनी देते हैं तो वे बात को मोड़ जाते हैं और कहते हैं कि हम सरकारी हुक्म को तो नहीं जानते, ना सरकार को, हमारे सरकार तो आप ही हैं। इस तरह से उसे मीठी मीठी बातें करके अपना काम बनाना भी आता है और मानवीय गुणों का सम्मान वह करता है। अगर आप कहानी के अंत में देखेंगे तो उसे वंशीधर का जो स्वभाव था वह काफ़ी पसंद आता है, क्योंकि वह गुण की कद्र करता है। अलोपीदीन के सबसे उज्जवल पक्ष हम इसे कह सकते हैं उसके व्यक्तित्व का। जब वंशीधर के घर के लोग उसे लताड़ते हैं तो अलोपीदीन उसे शाबाशी देते हैं और कुल तिलक बताते हैं। कुल का तिलक यानी अपने कुल का नाम बढ़ाने वाला और कीर्ति को बढ़ाने वाला। वे स्वयं वंशीधर के घर जाते हैं और अपना पूरा अपमान भूल करके उसे अपनी सारी संपत्ति का मैनेजर नियुक्त करते हैं वंशीधर को, यानी नमक का दरोगा जो है उसे अपने सारी संपत्ति का मैनेजर नियुक्त करते हैं। सारे समाज और अंधी सरकार के पास जो आंखें नहीं हैं वे आंखें अलोपीदीन के पास हैं, यानी कि सच्चाई को जानने की ताकत है उसके पास, उसे स्वीकार करने की शक्ति है और मानवीय गुणों को वह सम्मानित दृष्टि से देखता है। इसलिए खुद के भ्रष्टाचार के बावजूद भी वह वंशीधर के घर जाकर के उसे अपनी सारी संपत्ति का मैनेजर या ट्रस्टी नियुक्त करता है, जो उसके इस बात को बताता है कि उसे मानवीय गुणों का भान है, ज्ञान है और वह मानवीय गुणों का काफ़ी सम्मान किया करता है।